Hello friends, welcome to my channel Dev gk tricks. Friends, यहाँ पर हम लोग पर्यावरण संबंधी एक बेहतरीन टेस्ट लगाएंगे, जहाँ पर आपके 123 प्रश्न ऑब्जेक्टिव हैं, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। लेकिन हमारे वीडियो में टेस्ट जब कोई नए टॉपिक के लेते हैं तो उसके बारे में जानकारी देते हैं, ताकि अगर बच्चा पढ़ा भी लिखा भी नहीं है तो उसके बारे में कुछ ज्ञान की प्राप्ति हो जाए और इसके बाद अगर टेस्ट लगाता है तो वो काफ़ी अच्छा स्कोर करके ले जाता है। तो हम लोग पहले इसका बेस समझ लेते हैं कि आखिरकार ये पर्यावरण होता क्या है, पारिस्थितिकी तंत्र क्या होता है, उसको हम समझेंगे और इसके बाद टेस्ट पेपर को लगाएंगे, ताकि टेस्ट पेपर में मैक्सिमम से मैक्सिमम क्वेश्चन आपको इसी जो हम पढ़ा रहे हैं इसी का आपको देखने को मिल जाएगा। और आपके एग्जाम में पारिस्थितिकी तंत्र अर्थात कह सकते हैं कि पर्यावरण से संबंधित आपके ढेरों क्वेश्चन आपके देखने को मिलते हैं। तो चलते हैं आज के टॉपिक में हम लोग पढ़ेंगे पारिस्थितिकी तंत्र अर्थात इकोसिस्टम। कह रहा है आपसे कि जर्मन जीव वैज्ञानिक जो कि अर्नस्ट हैकेल ने सर्वप्रथम अठारह सौ उनहत्तर में इकोलॉजी शब्द का प्रयोग जो कि कह सकते हैं कि ओइकोलेई के रूप में किया था। ठीक है ना, किसने किया था? अर्नस्ट हैकेल ने किया था। और इन्होंने एक परिभाषा भी दिया था क्या कि वातावरण और जीव समुदाय के पारस्परिक संबंधों के अध्ययन को पारिस्थितिकी कहते हैं। ठीक है ना, अब आपको पॉइंट पढ़ना है यहाँ पर पारिस्थितिकी तंत्र पढ़ना है अर्थात इकोसिस्टम पढ़ना है। इकोसिस्टम है क्या, ये किसने प्रयोग किया था? तो पारिस्थितिकी तंत्र का सर्वप्रथम प्रयोग किया था ए जी टांसले द्वारा 1935 में किया गया था। इन्होंने परिभाषा क्या दिया था कि पारिस्थितिकी तंत्र भौतिक तंत्रों का एक विशेष प्रकार होता है और इसकी रचना जैविक तथा अजैविक संगठनों से होती है। अब यहाँ पर पॉइंट आ गया है जैविक और अजैविक की क्या होते हैं, उनको भी अभी समझेंगे, लेकिन उससे पहले कुछ आपके एग्जाम से संबंधित पॉइंट होते हैं महत्वपूर्ण, उनको देख लीजिए। कह रहा है कि पारिस्थितिकी के अंतर्गत अध्ययन किया जाता है तो आपके वातावरण एवं जीव समुदाय का अध्ययन करते हैं। यहाँ पर इकोलॉजी शब्द का प्रयोक्ता, ठीक है, वहाँ पर प्रयोग था, यहाँ पर आपका प्रयोक्ता है, इन्होंने रिटर ने किया है। ठीक है ना। अब अगला पॉइंट है कि पारिस्थितिकी को सर्वप्रथम परिभाषित किया था, ये आपके अर्नस्ट हैकेल हैं। और तीसरा आपकी है कि पारिस्थितिकी जनक आपके कौन हो जाएंगे, तो वही आपके हो जाएंगे अर्नस्ट हैकेल। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहे हैं यहाँ पर कि पारिस्थितिकी तंत्र के दो घटक होते हैं, आपके जैविक और आपका कौन सा, अजैविक। नेक्स्ट पॉइंट आपका है कि पारिस्थितिकी के अन्य नाम बताइए। तो पारिस्थितिकी के अन्य नाम आपके हैं समुदाय विज्ञान, या कह सकते हैं कि फ्रेडरिक क्लीमेंट इसे बोलते हैं, और दूसरे आपका वैज्ञानिक प्राकृतिक इतिहास या चार्ल्स एल्टन। अगला पॉइंट आपसे कह रहा है कि पारिस्थितिकी को मस्तिष्क की एक दशा किसने कहा है? ये कहा है आपका मेडाक्स ने, जो कि उन्नीस सौ बहत्तर में प्रतिपादित किया था।
नेक्स्ट पॉइंट आपसे कह रहा है कि पारिस्थितिकी अनेक अध्येताओं के लिए संरक्षण एवं पर्यावरण के पर्यायवाची हैं। यह कथन किसका है? तो यह कथन आपका पार्क का है, जो कि 1980 में दिया था। अगला पॉइंट जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है कि पारिस्थितिकी तंत्र शब्द का प्रयोग किसने दिया? आपके एजी टांसले ने दिया। और नेक्स्ट पॉइंट आपका है कि प्रकृति एक क्रियात्मक इकाई है, ये किसका मूल रूप मंत्र है? तो पारिस्थितिकी तंत्र का है। और एक पॉइंट और है कि जीवी या अजीव, ठीक है, जीवी एवं अजीव घटकों में संबंध स्थापित करते हैं तो आपके अपघटक करते हैं, ठीक है, अपघटक। अगला पॉइंट है कि पारिस्थितिकी विज्ञान में ऊर्जा मापने की इकाई, अर्थात कह सकते हैं कि पारिस्थितिकी तंत्र में या पारिस्थितिकी विज्ञान में वो जो ऊर्जा मापते हैं उसकी इकाई आपकी ऊष्मा होती है। और दो विभिन्न पारिस्थितिकी तंत्रों के मध्य संक्रमण को क्या कहते हैं? तो इकोक्लाइन क्षेत्र कहते हैं, ठीक है ना। अब यहाँ पर देखने आपको देखना है कि पारिस्थितिकी तंत्र के संगठक कौन-कौन है। तो आपके पारिस्थितिकी तंत्र को दो भागों में डिवाइड किया गया है। नंबर एक आपका है जैविक घटक, नंबर दो आपका है अजैविक घटक। ये जैविक घटक क्या हैं, इनके अंतर्गत कौन आते हैं, इसको भी आप देख लीजिए। यहाँ पर दिया आपका जैविक घटक, अर्थात कह सकते हैं कि जैविक घटक जो हैं वो आपकी तीन प्रकार से हो जाते हैं। एक उत्पादक, नंबर दो उपभोक्ता, नंबर तीन आपके अपघटक या वियोजक, ठीक है ना। तो आपके उत्पादक में कौन होते हैं? पादप जगत आ जाता है, ठीक है ना। उपभोक्ता की बात करें तो उपभोक्ता में आपका आता है प्राथमिक उपभोक्ता, द्वितीयक उपभोक्ता और तृतीयक उपभोक्ता। ये क्या है, इसको भी डिटेल से अभी आपको पढ़ना है। यहाँ पर अपघटक या वियोजक, ये तीन हो गए आपके जो जैविक में होते हैं। और आपके अजैविक में कौन-कौन होते हैं, तो आपके ये हो जाते हैं कार्बनिक, अकार्बनिक और आपका भौतिक। इन तीनों को भी पढ़ेंगे क्या है। अब यहाँ पर आता है कार्बनिक कौन होते हैं, तो आपके जल, लवण, गैस, ठीक है, इसके अंतर्गत होते हैं। अकार्बनिक में आपका protein, carbohydrate, lipid, urea, humus होता है जो कि आपका अकार्बनिक में। और वहीं पर आपका भौतिक की बात करें तो ऊर्जा, प्रकाश, ताप, वायु, ये आपके किसमें आते हैं, भौतिक में आते हैं। एक एक पॉइंट को आप बारीकी से पढ़ना क्योंकि इसी से आपके क्वेश्चन निकल के आने हैं। अब यहाँ पर आपको जो पॉइंट दिया गया है कि उपभोक्ता निम्न प्रकार के होते हैं, ठीक है, उपभोक्ता निम्न प्रकार के होते हैं। यहाँ पर आपका दिया है प्राथमिक उपभोक्ता। क्या होता है प्राथमिक उपभोक्ता? तो वह उपभोक्ता जो अपने भोजन के लिए पौधों पर निर्भर रहता है, ठीक है, जो प्राथमिक उपभोक्ता होता है वह क्या करता है, पौधों पर निर्भर रहता है, ठीक है ना। और प्राथमिक उपभोक्ता शाकाहारी कहलाता है। चरने वाले पशु जैसे कि बकरी, खरगोश, ऊंट, गाय, हिरण, टिड्डा, चूहा इसी श्रेणी में आते हैं। द्वितीय श्रेणी की बात करें कि द्वितीय श्रेणी के उपभोक्ता कौन होते हैं, तो वह उपभोक्ता जो अपने भोजन हेतु शाक भक्षी मतलब कि प्राथमिक जो उपभोक्ता थे उनको भक्षण करे या खाए, वह अन्य प्राणियों पर निर्भर रहता है।
द्वितीय श्रेणी के उपभोक्ता मांसाहारी होते हैं, जैसे हिरण का भेड़िए द्वारा, ठीक है ना, चूहे का बिल्ली, अर्थात यहाँ पर जो हिरण का शिकार करता है भेड़िया करता है, चूहे के शिकार बिल्ली करता है, और और शाकाहारी मछली का मांसाहारी मछली खाती हैं। ये आपकी द्वितीय श्रेणी में होते हैं, जो कि कह सकते हैं आपका मेढक, मांसाहारी मछली, बिल्ली, भेड़िया, ये द्वितीय श्रेणी में आते हैं, ठीक है ना। तृतीय श्रेणी में क्या आते हैं आपको, इनको भी देख लीजिए। तृतीय श्रेणी में उनमें वे उपभोक्ता आते हैं जो प्राथमिक द्वितीयक उपभोक्ताओं को अपना आहार बनाते हैं, जैसे कि बाज, ठीक है ना, बाड़ी जो बड़ी शार्क होती है, शेर, बाघ, ये आपकी तृतीयक में आते हैं। और कुछ एक महत्वपूर्ण यह है कि मनुष्य के बारे में पूछ लेता है, कह रहा है कुछ जंतु शाकाहारी और मांसाहारी दोनों होते हैं और सभी कुछ भोजन के रूप में खाते हैं, उन्हें सर्वभक्षी कहते हैं। अर्थात जो शाकाहारी मांसाहारी होते हैं उनको हम लोग सर्वभक्षी कहते हैं, जैसे कि आपका मनुष्य होता है, ये शाकाहारी और मांसाहारी दोनों प्रकार का होता है, ठीक है ना। अगला पॉइंट आपका दिया है कि कुछ जंतु दूसरे जंतुओं का शिकार करके अपना भोजन प्राप्त करते हैं, इन्हें क्या कहते हैं। ये क्वेश्चन बहुत बार आपसे पूछा गया है कि जो जंतु दूसरे जंतुओं का शिकार करके अपना भोजन प्राप्त करते हैं ये प्रीडेटर्स कहलाते हैं। क्या कहते हैं? प्रीडेटर्स कहलाते हैं। ये क्वेश्चन आपका पूछा गया है। नेक्स्ट कह रहा है अपघटक या मृतजीवी। अपघटक क्या होते हैं इनको भी समझ लीजिए, ठीक है ना। देखिए ये आपकी जो पर्यावरण होती है इतनी आसान नहीं होती है समझने की, अगर इसको अच्छे से नहीं पढ़ेंगे तो बाउंस हो जाएगी और आप एक भी क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर पाएंगे। लेकिन अगर अच्छे से पढ़ लेंगे, मन लगा के पढ़ लेंगे, तो आपको टेस्ट पेपर लगाने में कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होगा। और अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो हमारे टेलीग्राम से जुड़िएगा, वहाँ पर आपको पीडीएफ 24 घंटे में अपडेट कर दी जाती हैं, ठीक है ना। और नहीं जाती हैं अपडेट तो बच्चे कमेंट कर देते हैं, तब आपकी अपडेट कर दी जाती है, ठीक है ना। तो यहाँ पर आपका अपघटक क्या होता है या मृतजीवी, तो ये सूक्ष्म जीव होते हैं जो मृतक वनस्पतियों और जंतुओं को सड़ा गलाकर वियोजित करते हैं तथा इसी प्रक्रिया के द्वारा वे अपना भोजन भी उन्हीं मृत जीवों से प्राप्त करते हैं, समझ गए ना। और यहाँ पर एक पॉइंट ये जो पूछा जाता है कि अपघटनकर्ताओं के अंतर्गत मृत, जो मृत परजीवी कवक एवं जीवाणु आते हैं, अर्थात जो अपघटनकर्ता में आते हैं वो मृत जीवी कवक एवं जीवाणु आते हैं, ठीक है ना। यहाँ पर नीचे पॉइंट आपको कह रहा है अपघटनकर्ता मृत पौधों एवं जंतुओं का अपघटन करके पृथ्वी को साफ करते हैं, अर्थात जो अपघटनकर्ता होते हैं वो क्या करते हैं कि पेड़ पौधे एवं जंतुओं का अपघटन करके पृथ्वी को साफ करते हैं, इसलिए इन्हें प्रकृति का मेहतर कहा जाता है, ठीक है। तो आपसे क्वेश्चन पूछेगा कि प्रकृति का मेहतर किसे कहते हैं, तो आपकी जो अपघटनकर्ता होते हैं इन्हें प्रकृति का मेहतर कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट कह रहा है आपसे अजैविक संगठक, अर्थात अजैविक संगठक क्या होते हैं, तो पारिस्थितिकी तंत्र के संगठक बहुत महत्वपूर्ण होते हैं।
अजैविक संगठनों में मृदा, जल, वायु तथा प्रकाश ऊर्जा आदि होते हैं। यहाँ पर कुछ पॉइंट और भी आपको देखना है। कह रहा है कि कार्बनिक संगठन, तो कार्बनिक संगठन जो आपके हैं ये तीन घटकों में विभाजित किया गया है। तो अब नंबर एक आपका कार्बनिक संगठक में इसके अंतर्गत मृत पौधे, ठीक है, कार्बनिक में कौन आते हैं? मृत पौधे, जंतुओं के कार्बनिक पदार्थों और यौगिकों के प्रोटीन, वसा, कार्बोहाइड्रेट और उनके अपघटन द्वारा उत्पादित उत्पाद जैसे यूरिया और ह्यूमस आदि शामिल होते हैं कार्बनिक अपघटन में ना। और यहाँ पर एक पॉइंट याद रखना कि कार्बनिक संगठक जैविक एवं अजैविक संगठनों में संबंध स्थापित करते हैं। जो आपके कार्बनिक संगठक होते हैं वो जैविक एवं अजैविक संगठनों में संबंध स्थापित करते हैं। यहाँ पर एक पॉइंट आपसे कह रहा है कि कार्बनिक और अकार्बनिक भाग मिलकर निर्जीव वातावरण का निर्माण निर्माण करते हैं। किसी भी पारिस्थितिकी तंत्र में एक निश्चित समय में अजीव पदार्थों की जितनी मात्रा उपस्थित रहती है उसे खड़ी अवस्था कहते हैं, ठीक है ना। अकार्बनिक संगठन की बात करें कि अकार्बनिक संगठन में कौन आते हैं, तो इनके अंतर्गत जल, विभिन्न खनिज लवण जैसे कि आपका फास्फेट होता है, पोटेशियम होता है, मैग्नीशियम होता है, कैल्शियम होता है, फास्फोरस होता है, नाइट्रोजन, ये आपके अकार्बनिक में आते हैं, ठीक है ना। यहाँ पर इनके अंतर्गत विभिन्न गैसें जैसे आपकी oxygen, nitrogen, carbon, hydrogen, ammonia आदि शामिल होते हैं। अब बात आती है भौतिक संगठन। तो भौतिक संगठन में कौन होते हैं? इनमें विविध प्रकार के जलवायु कारक जैसे कि तापमान, हवा, वर्षा आदि ऊर्जा प्रमुख होते हैं, ठीक है ना। अब यहाँ पर कुछ पॉइंट जो कि आपके वन लाइनर हैं, एग्जाम के थ्रू अच्छे क्वेश्चन आपके हैं। कह रहा है प्रकृति का मेहतर, अभी हमने बताया था कि प्रकृति का मेहतर किसे कहते हैं, तो आपकी जो परिस्थिति थे अर्थात अपघटक एवं कवक होते हैं उन्हें प्रकृति का मेहतर कहते हैं। ये लोग पृथ्वी को साफ किए रहते हैं, ठीक है। अगला पॉइंट आपका दिया है यहाँ पर, खाद्य श्रृंखला में ऊर्जा का प्रवाह किस दिशा में होता है, तो ऊर्जा का जो प्रवाह होता है वो आपका एक दिशा में होता है। अभी आपको ऊर्जा प्रवाह का वेन आरेख आपको दिखाएंगे अभी इसी वीडियो में, ठीक है ना। नेक्स्ट कह रहा है आपसे कि वे जंतु जो शाकाहारी एवं मांसाहारी दोनों होते हैं वे कहलाते हैं तो आपके सर्वभक्षी जैसे कि आपका मनुष्य होता है। नेक्स्ट कह रहा है सभी उपभोक्ताओं में विद्यमान गुण होता है वो आपका होता है परपोषी गुण, ठीक है, परपोषी गुण। नेक्स्ट कह रहा है जैविक एवं अजैविक संगठकों में संबंध स्थापित करते हैं तो ये आपके अपघटक करते हैं। नेक्स्ट कह रहा है वे जंतु जो दूसरे जंतुओं का शिकार करके अपना भोजन प्राप्त करते हैं उन्हें कहते हैं, तो अभी आपको बताया था उन्हें बोलते हैं प्रीडेटर्स, ठीक है ना। नेक्स्ट कह रहा है एक संपूर्ण समुदाय के सभी जीवों में संबंध स्थापित करता है उसे खाद्य जाल कहते हैं। नेक्स्ट कह रहा है आपसे कि मृत जो मृत परजीवी कवक एवं जीवाणु किसके अंतर्गत आते हैं? तो हमने बताया था कि आपके अपघटनकर्ता में आते हैं, ठीक है ना। अगला पॉइंट जो कि आपके क्वेश्चन आपके चिपको आंदोलन से आता है कि परिस्थितिकी स्थायी मितव्ययिता है, यह किस आंदोलन का नारा है? यह आपका चिपको आंदोलन से संबंधित नारा था, जो कि सुंदरलाल बहुगुणा से संबंधित आपका ये आंदोलन था। नेक्स्ट कह रहा है किसका पारिस्थितिकी तंत्र में संबंध नहीं है? तो पारिस्थितिकी तंत्र में संबंध नहीं है आपका औद्योगिक प्रबंधन का। पारिस्थितिकी तंत्र में तत्वों के चक्रण को क्या कहते हैं? तो आपका जैव भू रासायनिक चक्र कहते हैं। अगला कह रहा है जो कि सबसे स्थायी पारिस्थितिकी तंत्र कौन है? तो आपका समुद्र होता है, ठीक है, समुद्र होता है, ये भी आपको पॉइंट याद रखना है। नेक्स्ट कह रहा है कौन पारिस्थितिकी तंत्र का जो मित्र नहीं है? तो ये आपका यूकेलिप्टस है। इसे प्रकृति का दुश्मन भी कहते हैं क्योंकि ये पानी बहुत ज़्यादा सोखता है। नेक्स्ट कह रहा है प्रथम पोषण स्तर के अंतर्गत आते हैं आपके जो हरित पादप थे वो आते हैं प्रथम पोषण के अंतर्गत। अगला है कौन कृत्रिम पारिस्थितिकी तंत्र है? तो आपका धान जो है ये आपका कृत्रिम पारिस्थितिकी तंत्र है, अभी आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा। और सभी क्वेश्चन आपके P C S, R A S सभी में आपके पूछे गए हैं, हाई लेवल में आपकी ये क्वेश्चन आपको देखने के मिलते हैं। अब बात आती है कि प्राथमिक उत्पादक जैसे कि हरे पौधे प्रथम में, द्वितीय, तृतीय, चतुर्थ श्रेणी में उपभोक्ता आपस में मिलकर एक खाद्य श्रृंखला का निर्माण करते हैं, क्योंकि वे आपस में एक दूसरे का भोजन करते हैं, ठीक है ना, और यह भोजन के रूप में स्थापित करते हैं। देखिए आपकी जो चैन बनाई गई है फूड श्रृंखला की, इस प्रकार से आपकी बनाई गई है, अर्थात कैसे ये भोजन आपका ग्रहण करते हैं। कभी-कभी एक बना देता है, एक बना देते हैं कि मतलब कि एक क्रम बना लेते हैं और वही क्रम में एक उसी प्रकार से कौन कैसे आता है। तो देखिए आपका जो टिड्डा बना हुआ है, ठीक है, यहाँ पर आपका टिड्डा है, तो टिड्डा, टिड्डा जो खाता है सबसे पहले आपका उत्पादक में कौन होगा, यहाँ पर घास। लेकिन यहाँ पर देखिए जो आपका घास खाया टिड्डा ने, टिड्डा को खाया मेढक ने, मेढक को खाया सांप ने, सांप ने खाया, सांप को खाया बाज ने, ठीक है ना। और यहाँ पर जब बाज मर जाता है तो कवक फंगी मिलकर इसे अपघटक कर देते हैं। अपघटन के बाद ही आपको उत्पादक अर्थात यहाँ पर घास वगैरह बनती है, ठीक है ना। ये आपका होता है एक क्रम होता है, याद रखना, ये खाद्य श्रृंखला एक बड़ा ऐसे ही क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है, ठीक है ना। और अगला पॉइंट आपका दिया है संख्या पिरामिड, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है आपके पर्यावरण में, ठीक है ना। क्या महत्वपूर्ण है उसको समझिए। कह रहा है संख्या पिरामिड, जो संख्या पिरामिड सीधा व उल्टा दोनों प्रकार का नहीं होता है, ठीक है ना। संख्या पिरामिड तो एक सीधा पिरामिड जो होता है वो कैसा होता है, तो आहार श्रृंखला प्राथमिक पोषण से उच्च पोषण की ओर बढ़ने पर जीवों की संख्या घटती है, ठीक है ना। सीधा संख्या पिरामिड, पिरामिड यहाँ पर देखिए सीधा जो आपका दिया है यहाँ पर ये दिया है, कह रहा है जो नीचे की जैसे जाएंगे तो वहाँ पर संख्याएं बढ़ेंगी। यहाँ पर एक है, फिर यहाँ पर एक है, यहाँ डबल है, यहाँ पर ज़्यादा है, ठीक है ना। तो जैसे जैसे आपकी जो खड़ा पिरामिड होता है सीधा, उसमें जीवों की संख्या आपकी घटती जाती है, ठीक है ना। और आहार श्रृंखला पर सबसे नीचे प्राणी अधिक होते हैं और ऊपर के स्तर में उनकी संख्या कम होती है। उल्टा संख्या पिरामिड में वृक्ष परितंत्र में पिरामिड उल्टा दिग्दर्शित होता है। वस्तुतः वृक्ष एक उत्पादक इकाई है, इस पर निर्भर पक्षियों की संख्या बढ़ती जाती है। यहाँ पर आपसे कह रहा है कि एक पेड़ के पारिस्थितिकी तंत्र का पिरामिड बिल्कुल उल्टा बनेगा, ठीक है। यहाँ पर आपको दिया है पेड़ पारिस्थितिकी तंत्र का बिल्कुल उल्टा पिरामिड इस प्रकार से होता है। पहले आपका उत्पादक जो कि पेड़ है, यहाँ पर शाकाहारी जो कि आपका पक्षी हो गए, इसके बाद आपके परजीवी हो गए, और इसके बाद आपके उच्च परजीवी जो आपके इस प्रकार के होते हैं, ये आपके पिरामिड हो गए। यहाँ पर दो पॉइंट और आपको पढ़ना है, इसके बाद आपको टेस्ट पेपर लगाना है। कह रहा ऊर्जा पिरामिड अर्थात एनर्जी जो आपको होती है वो कैसे होती है, इसको भी समझ लीजिए कि ऊर्जा से पारिस्थितिकी तंत्र संचालित होता है। समस्त जीव जंतु भोज्य पदार्थों के माध्यम से ऊर्जा प्राप्त करते हैं और अपने जीवन चक्र को पूर्ण करते हैं। यहाँ पर आपसे कह रहा है कि यह ऊर्जा प्रायः एक इकाई भाग में एक निश्चित समय में देखी जाती है। ऊर्जा पिरामिड सदैव सीधा बनता है। ये पॉइंट याद रखना कि ऊर्जा पिरामिड सदैव सीधा होता है और वृक्ष पिरामिड आपका कैसा था, नीचे को था। यहाँ पर पॉइंट कह रहा है कि 1942 में लिंडेमान ने 10% नियम को प्रतिपादित किया था। ये रट लेना, बहुत बार आपका पीसीएस एग्जाम में पूछा गया है कि 10% नियम किसने प्रतिपादित किया, तो लिंडेमान ने 1942 में प्रतिपादित किया था। ये होता क्या है, तो प्रत्येक पोषण तल के जंतु केवल 10% ऊर्जा ही अगले पोषण तल को दे पाते हैं, ठीक है ना। अभी पारिस्थितिकी तंत्र देखे थे तो अगले को जो मिलेगा तो सिर्फ 10% मिलेगा, आगे बढ़ेंगे तो 10% मिलेगा। ये आपका किसने किया था, तो अभी आप बताया कि लिंडेमान ने किया था, ठीक है, इस नियम का प्रतिपादन। अब यहाँ पर कह रहा है पोषण श्रृंखला में कोई जीव उत्पादक स्तर के जितना करीब होगा उसे उतनी ही ऊर्जा मिलेगी। ये भी पॉइंट आपको याद रखना है ये क्वेश्चन। अब आपको टेस्ट पेपर लगाना है और टेस्ट पेपर में बहुत ही बेहतरीन आपके क्वेश्चन है, ठीक है, और यही क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं। आप देख सकते हैं कि यूपीपीसीएस प्री 2016 में ये क्वेश्चन आपका आया था। लगभग 15 से 16 क्वेश्चन आपके जो वर्तमान में पूछे जा रहे हैं आपके पर्यावरण से होते हैं और लगभग 15 क्वेश्चन आपके मिलते हैं आपके करंट अफेयर से। लगभग पोर्शन आपका जो तीस परसेंट कवर करता है, यही दो सब्जेक्ट आपके कवर करते हैं, ठीक है ना। तो स्टार्ट करते हैं, जो कि आपका ऑब्जेक्टिव आ गया है। और फ्रेंड्स अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक भी कर दीजिए। प्लेलिस्ट बना दिया है तो प्लेलिस्ट में टेस्ट पेपर को सॉल्व कर लीजिए। यहाँ पर आपका पहला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन कृत्रिम पारिस्थितिकी तंत्र है? तो कृत्रिम पारिस्थितिकी तंत्र आपका कौन हो जाएगा? राइट आंसर आपका ये हो जाएगा धान का खेत, जो कि कृत्रिम पारिस्थितिकी तंत्र है यहाँ पर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है टैगा वन विशिष्टता है, टैगा वन, तो टैगा वन आपके जो होते हैं वो आपके किस क्षेत्र में होते हैं? तो उपोष्ण कटिबंधीय क्षेत्र में आपके टैगा वन आपके होते हैं, ठीक है। ये भी आपका देख लीजिए 2016 में पूछा गया है। नेक्स्ट कह रहा है आपसे कि निम्नलिखित में से कौन सा एक परितंत्र अर्थात इकोसिस्टम शब्द का सर्वोत्तम वर्णन है? तो सर्वोत्तम वर्णन आपका यहाँ पर कौन हो जाएगा? इसे थोड़ा छोटा करते हैं। तो ऑप्शन यहाँ पर देखिए आपका आईएएस में पूछा भी गया है, ठीक है, 2015 में। राइट आंसर आपका सी हो जाएगा, जीवों अर्थात ऑर्गेनिज्म का समुदाय और साथ ही वह पर्यावरण जिसमें वे रहते हैं उसे ही हम लोग क्या कहते हैं, एक परितंत्र कहते हैं, ठीक है ना। अगला पॉइंट आपका दिया है यहाँ पर कि निम्न में से कौन पारिस्थितिकी तंत्र के विषय में सही नहीं है? तो पारिस्थितिकी तंत्र में सही नहीं है तो ये जो आपका पारिस्थितिकी तंत्र होता है एक अजैविक एवं जैविक दोनों में होता है, ये सही है। इसकी अपनी स्वयं की उत्पादकता होती है, ये भी आपका सही है। वैसे ही आपका तीसरा दिया है कि यह एक बंद तंत्र होता है, तो आपका ये गलत है, ये हमेशा आपका खुला तंत्र होता है। और चौथा आपका यह प्राकृतिक संसाधन तंत्र ही बिल्कुल सही है। ये भी क्वेश्चन आपका प्री 2015 में पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है यहाँ पर कि पारिस्थितिकी निम्नलिखित में से पारिस्थितिकी निम्नलिखित के बीच पारस्परिक संबंधों का अध्ययन कहलाता है। तो ये अध्ययन आपका होता है जीव और वातावरण का, ठीक है, जीव और वातावरण का। ये भी आपका एआरओ में पूछा गया है। नेक्स्ट कह रहा है व्हेल एवं शार्क हैं, व्हेल एवं शार्क हैं, तो ये क्या है? ये आपकी समुद्री परितंत्र है। हमने बताया था सबसे बड़ा आपका परितंत्र जो है वो कौन सा है? आपका समुद्री परितंत्र है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि पारिस्थितिकी निकाय में ऊर्जा का प्राथमिक स्रोत है, तो ऊर्जा का जो प्राथमिक स्रोत है आपका कौन हो जाएगा? यहाँ पर आपके ऑप्शन दिए हैं और सेवन का राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका यहाँ पर सी नंबर सौर ऊर्जा, प्राथमिक स्रोत में सौर ऊर्जा आपका यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है ना। और नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आते हैं कि निम्नलिखित में से किस कार्य से पारिस्थितिकी तंत्र जो संतुलन होता है बिगड़ता है? तो पारिस्थितिकी संतुलन बिगड़ता है किस कार्य से? आठ का ऑप्शन राइट आपका हो जाएगा ए नंबर, जो कि आपका लकड़ी काटना, ठीक है, लकड़ी काटने से आपका पारिस्थितिकी संतुलन आपका बिगड़ता है, ठीक है ना। नेक्स्ट कह रहा है आपसे कि जीव भार का पिरामिड किस परिस्थितिकी तंत्र में उलट जाता है? तो जीव भार का पिरामिड किस परिस्थिति में उलटता है? नाइन का ऑप्शन बी हो जाएगा। जब कोई तालाब का पिरामिड बनता है तो जीव भार का पिरामिड आपका उल्टा बन जाता है। नेक्स्ट कह रहा आपसे कि पारिस्थितिकी तंत्र के जैविक घटकों में कौन उत्पादक घटक है? तो उत्पादक घटक यहाँ पर कौन हो जाएंगे? जो उत्पादन करते हैं। तो आपके ऑप्शन राइट आपका हो जाएगा यहाँ पर डी नंबर, हरे पौधे होते हैं, वो उत्पादन घटक का कार्य करते हैं, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है, पारिस्थितिकी में खाद्य श्रृंखलाओं के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यहाँ पर आपका दिया है पहला पॉइंट कि खाद्य श्रृंखला उस क्रम का निर्देशन करती है जिसमें जीवों की एक श्रृंखला एक दूसरे के आहार द्वारा पोषित होती है। बिल्कुल बात सही कही गई है और इसका राइट आंसर आपका यहाँ पर फर्स्ट ही हो जाएगा, दूसरे में जाने की जरूरत है आपका नहीं है, ठीक है ना। यहाँ पर आपका फर्स्ट, केवल फर्स्ट आपका हो जाएगा। यहाँ पर चारों ऑप्शन को पढ़ सकते हैं, ठीक है, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, पढ़ सकते हैं। इसका राइट आंसर आपका ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक आहार श्रृंखला का सही क्रम है? तो आपका जो आहार श्रृंखला का सही क्रम है तो इनमें से आपका कौन सा हो जाएगा? देखिए यहाँ पर आपका ए नंबर है डायटम, फिर आपका है क्रस्टेशियाई, फिर आपका हेरिंग, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट कह रहा है आपसे कि पारिस्थितिकी की परितंत्रों की घटती उत्पादकता के क्रम में उनका निम्नलिखित में से कौन सा अनुक्रम सही है? तो घटते क्रम से आपसे पूछ रहा है, ठीक है, उत्पादकता जो कि घटती है वो आपका जो क्रम है ये आपका क्रम हो जाएगा सी नंबर, आपका मैंग्रोवन, फिर घास स्थल, फिर झील, फिर महासागर। ये आपका घटता उत्पादकता के क्रम में कह सकते हैं कि एक अनुक्रम है परितंत्र का, ठीक है। नेक्स्ट कह रहा है आपसे कि सर्वाधिक स्थायी पारिस्थितिकी तंत्र निम्नांकित में कौन है? तो सर्वाधिक स्थायी पारिस्थितिकी तंत्र आपका कौन हो जाएगा? चौदह का ऑप्शन राइट आपका सी हो जाएगा, जो कि आपके महासागर होते हैं, ठीक है, महासागर। नेक्स्ट कह रहा है आपसे हैदराबाद में स्थित हुसैन सागर झील किस जीव की वृद्धि से नष्ट हुई है? तो ये आपकी एक जीव हुआ है, अर्थात हैदराबाद में जो हुसैन सागर है झील किस जीव की वृद्धि से नष्ट हुई है? तो पंद्रह का ऑप्शन राइट आपका हो जाएगा डी नंबर, जलकुंभी।
ठीक है, जलकुंभी इस झील में बहुत ज़्यादा मात्रा में फैल गई है। जलकुंभी आप देखा होगा तालाबों में बहुत ढेर सारे पत्ते वो निकल आते हैं और वो पारिस्थितिकी तंत्र तालाब को पूरी तरीके से नष्ट कर देती है, अर्थात जलकुंभी की वजह से हुसैन सागर झील आपकी नष्ट हो गई। ठीक है, नेक्स्ट कह रहा आपसे कि पारिस्थितिकी तंत्र की संकल्पना को प्रस्तावित किया था। तो पारिस्थितिकी तंत्र की संकल्पना को किसने किया था? अभी आपको बताया था, ऑप्शन राइट आपका डी हो जाएगा, टांसले ने किया था। ठीक है, टांसले जी टांसले। नेक्स्ट कह रहा आपसे घास स्थली परितंत्र में संख्या का पिरामिड कैसा होता है? तो हमने बताया था कि घास स्थली में अगर संख्या का पिरामिड पूछे तो वो पिरामिड आपका सीधा होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है यहाँ पर कि निम्नलिखित में से किसने सर्वप्रथम गहन पारिस्थितिकी अर्थात डीप इकोलॉजी शब्द का प्रयोग किया है? ये प्रयोग किया है आपका डी नंबर, जो कि अर्नीज नेस ने किया है। नेक्स्ट कह रहा है आपसे कि पारिस्थितिकी निसे आला की संकल्पना को प्रतिपादित किया था। ये जो प्रतिपादित किया है वो किया है आपका ए नंबर ग्रीनेल ने किया है। ठीक है, ग्रीनेल ने किया है। नेक्स्ट कह रहा है एक तालाब के परितंत्र में जीव भार का पिरामिड होता है। तो तालाब के परितंत्र में जो जीव भार का होता है, ठीक है, थोड़ी थोड़ी आपके अंतर है, जीव भार का जो पिरामिड होता है वो आपका होता है कैसा? उल्टा होता है। ठीक है, जीव भार का उल्टा होता है, वैसे आपका सीधा होगा। नेक्स्ट कह रहा है एक मनुष्य के जीवन को पूर्ण रूप से धारणी करने के लिए आवश्यक न्यूनतम भूमि को क्या कहते हैं? तो आवश्यक न्यूनतम भूमि को कहते हैं हम लोग जो कि पारिस्थितिकी पद छाया। ठीक है, बी नंबर आपका हो जाएगा, पारिस्थितिकी पद छाया आपका हो जाएगा। नेक्स्ट कह रहा है आपसे खाद्य जाल में ऊर्जा का प्रवाह होता है। तो खाद्य जाल में जो ऊर्जा का प्रवाह होता है वो कैसा होता है? तो ये एक दिशी होता है, अर्थात एक दिशा की ओर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है यहाँ पर कि निम्नलिखित में से कौन सा एक पद केवल जीव द्वारा ग्रहण किए गए दिक स्थान का ही नहीं बल्कि जीवों के समुदाय में उसकी कार्यात्मक भूमिका का भी वर्णन करता है। ये जो वर्णन करता है ऑप्शन बी हो जाएगा आपका पारिस्थितिकी कार्मिकता। ठीक है, आपका बी नंबर हो जाएगा। नेक्स्ट कह रहा है आपसे कि पारिस्थितिकी तंत्र में किसका चक्रण नहीं होता है? तो पारिस्थितिकी तंत्र में जो चक्रण नहीं होता किसका, तो आपका ऊर्जा का चक्रण आपका नहीं होता है, अदर आपसे इसका सभी का चक्रण होता रहता है घूम फिर के। नेक्स्ट कह रहा है आपसे कि निम्नलिखित में से कौन एक पारिस्थितिकी तंत्र के संबंध में सही नहीं है? नहीं यहाँ पर बात किया है तो यहाँ पर आपका जो डी नंबर है एक बंद तंत्र, हमने बताया था पारिस्थितिकी तंत्र आपका कैसा होता है, खुला होता है। ठीक है, खुला होता है।
नेक्स्ट कह रहा है, एक खाद्य स्तर के दूसरे खाद्य स्तर में जाने पर ऊर्जा का ह्रास होता है तो ऊर्जा का ह्रास जो होता है वो कितना होता है? छब्बीस का ऑप्शन राइट आपका डी हो जाएगा, नाइन्टी परसेंट ह्रास हो जाता है, सिर्फ दस परसेंट उसे मिल पाता है। नेक्स्ट कह रहा आपसे, परितंत्र का गतिक हृदय कहलाता है। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन आपसे है कि परितंत्र का गतिक हृदय कहलाता है, ये क्या कहलाता है? सत्ताईस का ऑप्शन राइट आपका डी हो जाएगा, या ऊर्जा प्रवाह व खनिज चक्र कहलाता है। ठीक है, अट्ठाईस नंबर आपसे कह रहा है, एक से अधिक जातियों का समूह जो किसी स्थान पर रहता है उसे कहते हैं, उसे क्या कहते हैं भाई? उसे कहते हैं हम लोग अट्ठाईस का बी, उसे जैव समुदाय कहते हैं, उसे जैव समुदाय कहते हैं। अट्ठाईस का ऑप्शन राइट आपका बी हो जाएगा। नेक्स्ट कह रहा है आपसे, एक परितंत्र में शैवाल अर्थात हरी काय जिसे बोलते हैं का स्थान होता है, तो हरी शैल अर्थात या कह सकते हैं शैल का जो स्थान होता है वो कैसा होता है? उनतीस का बी, एक उत्पादक का कार्य करता है। ठीक है, उत्पादक का कार्य करता है। नेक्स्ट कह रहा है आपसे कि इकोलॉजी अर्थात पारिस्थितिकी शब्द देने वाले थे, तो इकोलॉजी जो शब्द दिया था किसने दिया था? चार ऑप्शन है। और फ्रेंड्स हम लोग जो अगला वीडियो होगा वहाँ पर इसके ऑब्जेक्टिव टेस्ट पेपर को सॉल्व करेंगे। यहाँ पर थ्योरी पोर्शन हो जाने के कारण ये वीडियो आपका तीस मिनट का लगभग बन चुका है। जो अगला वीडियो होगा उसमें बहुत ही अच्छे क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। इसमें भी लगभग आपका पढ़ा हुआ जो हमने पढ़ाया वही मिला है, लेकिन जो सेकंड पार्ट इसका लेके आएंगे वहाँ पर आपके लगभग सौ प्लस जो बचे हुए हैं उनको भी हम कवर कर लेंगे सेकंड पार्ट में। और बहुत ही अच्छा है, ज़्यादा वीडियो आपको नहीं पढ़ना है जो कि आपके पर्यावरण में है, लेकिन जितने भी लेके आते हैं उनको ज़रूर पढ़ना है आपको, क्योंकि लगभग दस से पंद्रह नंबर आपको दस पंद्रह वीडियो में आपको मिल जाएंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो हम लोग मिलते हैं एक नए वीडियो में। अगर आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को चारों तरफ शेयर भी कर दीजिए। हमने प्लेलिस्ट बना दिया है तो धीरे धीरे करके सभी वीडियो को देखते जाइए। और मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।